जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel LTF classes पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कहीं ना कहीं बात करने वाले हैं महत्वपूर्ण एनिमल्स यानी कि जानवरों के नाम के बारे में। और जानवरों के नाम ऐसे होंगे कि आप लोगों ने अभी तक इनके नाम सुने नहीं होंगे, इन्हें अंग्रेजी में क्या कहते हैं तो एक बार आप लोग देख सकते हैं। जैसे कि हुआ चींटीखोर, दरियाई घोड़ा, ठीक है, लकड़भग्गा को अंग्रेजी में हम लोग क्या कहेंगे, सियार को इंग्लिश में क्या कहते हैं और उसकी स्पेलिंग क्या होती है, कंगारू हुआ, छचूंदर हुई, ठीक है, नेबला और साई। So don't waste time, let's start. So first word है आपका चींटीखोर, और आप इसको देख भी सकते हैं ये कैसा होता है ना। तो इसे इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं ant eater. Ant eater, ant means आप लोग समझते हैं ये चींटी होती है, ईटर मीन्स खाने वाला, तो ये क्या, क्या हो जाएगा, चींटी खोर यानी कि ant eater. Now take next word. So next word है मृग। सो मृग को अंग्रेजी में क्या कहेंगे, इसे कहेंगे एंटीलोप, एंटीलोप, ठीक है। एंड नेक्स्ट वर्ड है लंगूर। अरे भाई ये तो बड़ा तगड़ी जीभ निकाल रहा है। सो लंगूर को क्या बोलेंगे, इसे बोलते हैं ape, A P E, ape means langur. Now take next word. So next word है गधा। गधा को आप लोग जानते ही होंगे क्या बोलते हैं, बहुत ही इजी वर्ड है ass, ass. And next word है भालू। सो भालू को हम लोग क्या बोलेंगे इंग्लिश में, भालू को बोलेंगे bear, bear. And next word है कुतिया। सो आप लोग जानते ही होंगे इसे क्या बोलते हैं, विच, विच। नेक्स्ट वर्ड है भैंस। सो भैंस को क्या बोलेंगे, buffalo, B U double F A L O, buffalo. And next word है सांड। सो सांड को क्या बोलेंगे, बुल। और आप लोगों ने सुना होगा बुल फाइटिंग भी होती है ना, तो उसमें क्या होता है, बुल फाइटिंग में सांडों की लड़ाई कराई जाती है। नेक्स्ट वर्ड है जंगली। सो जंगली का इंग्लिश में बोलते हैं बीस्ट। यहाँ पे किसी जानवर से मतलब नहीं है, फिर भी हमने एक इमेज लगा रखी है, यानी कि बीस्ट से मतलब होता है जंगली, ठीक है। एंड नेक्स्ट वर्ड है बछड़ा। सो बछड़े को हम लोग क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं calf, calf. And next word है ऊंट। ऊंट आप लोग जानते ही ऊंट को क्या बोलेंगे इंग्लिश में, कैमल, और इसे रेगिस्तान का जहाज भी कहा जाता है। एंड नेक्स्ट वर्ड है बिल्ली। सो बिल्ली को क्या बोलेंगे, कैट। एंड नेक्स्ट वर्ड है पहाड़ी हिरन। हिरन कई प्रकार के होते हैं ना, तो ये कैसा है, पहाड़ी हिरन। सो इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं chamois, chamois. And next word है बछेरा।
सो इसे क्या बोलेंगे? इसे बोलेंगे कोल्ट। कोल्ट जो कहीं ना कहीं घोड़ी का बच्चा होता है उसे बोलते हैं बछेरा। ठीक है, इसे बछेरा बोलते हैं और गाय का जो होता है उसे बछेड़ा बोलते हैं। थोड़ा सा माइनर सा डिफरेंट डिफरेंस है। ओके, एंड नेक्स्ट वर्ड है गाय। सो गाय को आप लोग जानते ही होंगे, क्या बोलेंगे? Cow. Very easy. And next word है बनमानुस। सो बनमानुस को क्या बोलेंगे? इसे बोलते हैं चिंपैंजी या चिंपैंजी भी बोल देते हैं और बनमानुस भी बोलते हैं। एंड नेक्स्ट वर्ड है हिरन। सो हिरन को क्या बोलते हैं? डियर, डियर। एंड अगला वर्ड है कुत्ता। ये बहुत ही आसान है, तो इसे क्या बोलेंगे? डॉग। एंड नेक्स्ट वर्ड है गधा। I think it is repeated but spelling is different. So it's means donkey, donkey means गधा। एंड नेक्स्ट वर्ड है हाथी। सो हाथी को क्या बोलेंगे? Elephant, elephant. And next word है मेंढी या मेड़ी। इसे क्या बोलेंगे? इसे बोलते हैं यू, यू, है ना। इसे गलत ना पढ़िए, ना ही गलत प्रोनाउंसिएट करिए ना। कुछ लोग पढ़ देते हैं इवे, इवे नहीं, इसे यू पढ़ते हैं। और इसके आगे जो आर्टिकल अपने होते हैं ना ए और एन, तो इसके आगे क्या आता है? आ यू आता है, ना कि N. Now take next word हिरन का बच्चा। सो हिरन के बच्चे को क्या बोलते हैं? फोन। बात करने वाला फोन नहीं है, ये फोन हिरन के बच्चे को बोलते हैं ना। एंड नेक्स्ट वर्ड है लोमड़ी। सो लोमड़ी को क्या बोलेंगे? फॉक्स, फॉक्स। नेक्स्ट वर्ड है जिराफ। सो जिराफ को क्या बोलेंगे? जिराफ को जिराफ ही बोलते हैं। एंड नेक्स्ट वर्ड है बकरी। बकरी को बोलते हैं गॉट, गॉट। नेक्स्ट वर्ड है खरगोश। सो खरगोश को हम लोग बोलते हैं इंग्लिश में हेयर एंड रैबिट भी बोलते हैं, है ना। एंड नेक्स्ट वर्ड है हिरणी, है ना। सो हिरणी को बोलते हैं हाइंड, हाइंड। हिंद नहीं पढ़ना है, हाइंड पढ़ते हैं ना। एंड नेक्स्ट वर्ड है दरियाई घोड़ा। सो दरियाई घोड़े को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? इससे बोलते हैं hippopotamus, hippopotamus. And next word है घोड़ा। सो घोड़े को क्या बोलते हैं? हॉर्स, हॉर्स। नेक्स्ट वर्ड है शिकारी कुत्ता। शिकारी कुत्ता मीन्स जो कुत्ता शिकार करते हैं, तो इसे क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं hound, hound, H O U N D. And next word है लकड़बग्घा। सो आप लोग देख पा रहे होंगे लकड़बग्घा कैसा होता है। एंड इसे इंग्लिश में क्या बोलेंगे? इसे बोलते हैं हायोना, हायोना या हाइना। एंड नेक्स्ट वर्ड है सुअर। सो सुअर को क्या बोलते हैं? हॉग एंड पिग भी बोलते हैं ना। एंड नेक्स्ट वर्ड है सियार, सियार। सो सियार को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? जैकाल, जैकाल।
नेक्स्ट वर्ड है कंगारू। सो कंगारू को स्पेलिंग में कैंगे कैंगरू बोलते हैं, आप लोग कंगारू भी बोल सकते हैं। एंड नेक्स्ट वर्ड है बकरी का बच्चा। सो बकरी के बच्चे को क्या बोलेंगे? इंग्लिश में इसे बोलते हैं kid kid. And next word है बिल्ली का बच्चा। सो बिल्ली के बच्चे को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? इसे बोलते हैं किटन किटन। अगला वर्ड लेते हैं भेड़ का बच्चा। सो भेड़ के बच्चे को क्या बोलेंगे इंग्लिश में? इसे बोलते हैं lamb lamb. And next word है तेंदुआ। सो तेंदुए को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? इसे बोलते हैं leopard leopard. And next word है शेर। सो शेर को क्या बोलेंगे? इसे बोलते हैं lion lion. And next word है घोड़ी। घोड़ी को, हॉर्स को तो हम लोग जानते हैं क्या बोलते हैं, लेकिन घोड़ी का थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है स्पेलिंग। तो इसे क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं mare, mare, M A R E. Now take next word. So छचूंदर। छचूंदर को क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं मोल एंड इसे बोलते हैं musk rat. Both are correct and इसकी दो दो स्पेलिंग्स हैं, तो आप चाहे जो सी भी लर्न कर सकते हैं, है ना। एंड नेक्स्ट वर्ड है नेबला। आप लोगों ने देखा होगा नेबला जो कहीं ना कहीं स्नेक से फाइट करता है ना, तो नेबले को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? इसे बोलते हैं मंगूज। मंगूज बहुत प्यारा सा नाम है ना, मंगूज। एंड नेक्स्ट वर्ड है बंदर। इनसे तो भाई आप लोग परिचित होंगे ही, तो इन्हें क्या बोलेंगे? Monkey, monkey. Now take next word चूहा। सो चूहा को क्या बोलते हैं? Mouse, mouse. And next word है खच्चर। जो जो गधा होता है, गधा से जो निचली प्रजाति होती है उसे बोलते हैं खच्चर। सो खच्चर को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? इसे बोलते हैं mule, mule. And next word है कस्तूरी मृग। कस्तूरी मृग, सो इसे क्या बोलेंगे इंग्लिश में? इसे बोलते हैं musk deer, musk deer. And next word है बैल। सो बैल को क्या बोलते हैं? बैल को बोलते हैं ox, ox. And next word है चीता। सो चीता को क्या बोलेंगे? पैंथर, पैंथर। नेक्स्ट वर्ड है सुअर। सो सुअर को क्या बोलेंगे? इसे बोलते हैं pig, pig. Now take next word, so it is टट्टू। सो टट्टू को इंग्लिश में क्या कहेंगे? इसे कहते हैं pony, Pony, P O N Y. Now take next word साही। आप लोगों ने इस जानवर को देखा होगा, इसके कहीं ना कहीं स्किन पे कांटे से होते हैं ऊपरी साइड। सो इसे क्या बोल, इंग्लिश में क्या बोलेंगे? इसे बोलते हैं porcupine, porcupine. Now take next word पिल्ला। सो पिल्ला को आप लोग जानते हैं क्या बोलते हैं? पप्पी। एंड नेक्स्ट वर्ड है मेंढा, मेंढा। सो मेंढा को क्या बोलेंगे? इसे बोलते हैं रा, रैम। स्पेलिंग राम है लेकिन आप लोगों को राम नहीं पढ़ना है, प्रोनाउंसिएशन रैम है। सो रैम मीन्स मेढा। Now take next word चूहा। I think it is also repeated word. So okay, so चूहा it means rat. Now take next word हिरन। So it is called, it is called reindeer, reindeer. Now take next word, it is गेंडा। सो गेंडा को अंग्रेजी में क्या कहेंगे? इसे कहते हैं rhinoceros, rhinoceros. And now take next word बछड़ी। सो बछड़ी को क्या बोलेंगे? सी कॉफ, सी कॉफ। बछड़ी को बोलते हैं काफ एंड बछड़ी को क्या बोलेंगे? Sea calf. And next word भेड़। सो भेड़ को क्या बोलते हैं? सीप, सीप। आप, आप सभी लोग जानते होंगे, है ना। Now take next word प्रजनक सांड। सो इसे क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं सायर, सायर। नेक्स्ट वर्ड है झबरा कुत्ता, है ना। एक तो डॉग होता है तो उसे कुत्ता बोलते हैं, एक जो झबरा कुत्ता होता है तो उसे क्या बोलेंगे? उसे बोलेंगे स्पैनियल, स्पैनियल, है ना। Now take next word गिलहरी। सो गिलहरी को क्या बोलते हैं? या गिलहरी को बोलते हैं इंग्लिश में squirrel, squirrel. And next word बधिया पशु। सो इसे बोलते हैं steer, steer. So next word है बारह सिंघा, यानी कि जिस जानवर के बारह सींग होते हैं, ये डियर की, हिरन की प्रजाति होती है ना। सो इसे बोलते हैं stag, stag. Now take next word चीता या बाघ। So what we will call, we call in English tiger, tiger. Now take next word भेड़िया। सो आप लोग जानते ही होंगे भेड़िया को क्या बोलते हैं? वुल्फ, वुल्फ, वुल्फ मीन्स भेड़िया। नाउ टेक नेक्स्ट वर्ड पर्वतीय बैल। सो पर्वतीय बैल को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? इसे बोलते हैं yak, yak. So now take next word zebra या गोरखर। सो इसे इंग्लिश में भी क्या बोलते हैं? Zebra. And next word is sand. So it is called in English zebu.
So guys, thanks for watching, and you know very well it is very helpful. This type of vocab is very helpful for little kids and you know um, their parents as well. So if you get some help from my videos, you can like, share and subscribe our channel LTF Classes, and don't forget to press the bell icon, जिससे कि आप लोगों को मेरे प्रत्येक वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से मिल जाए। Okay, thank you, take care, bye bye.